स्वागत है दोस्तो हमारे YouTube चैनल में आप देख रहे हैं येस ऑंड येस कॉल संटेज अंत्रक्शन और मैं आज आपको बताऊंगा कम्बाइन फुटिंग कैसा होता है और किस तरह का होता है और किस तरह का डिजाइन होता है इसमें कम्बाइन फुटिंग में दोस्तों फुटिंग है दोस्तों यह देखें यह कम्बाइन फुटिंग है एक कम्बाइन फुटिंग में यह जाली आपको जाली नजर आ रहा है यह जाली नजर आ रहा है तो यह आपको जहना पांच पांच इंची सेंटर टू सेंटर पर बांदा इस पीलर में यह पीलर आपके जी पलस टू बिल्डइंग के लिए डिजाइन किया गिया है और इसमें देख सकते हैं जो यह रिंग जो यह इसको बोलते हैं यह इस्टिरफ है यह 9 इंच और यह इधर हमारा पंद्रा इंच फिनिसिंग धलाई हमारा नौबय पंद्रा का कॉलम होगा और ये जो है न ये भी पांच ये पांच इंची स्क्यू सेंटर डिस्टेंस में ये रिंग आपका बांधा हुआ है और इसमें इस पीलर में आठ सरिया है जो देख रहे हैं आठ सरिया है आठ में 16 चार का है और 12 mm का चार सरिया है और देख सकते हैं और ये डबल रिंग डबल रिंग कहीं साब से मतलब फोर लेग इस्टिरप फोर लेग इस्टिरप बाना हुआ है जी पलस टू को मैंड बे रखते हुए कॉलम को स्टिरप या बाना है और पीलर का साइज जो है 9 इंच चार सरिया पंद्रख ये कॉलम का साइज है और ये कंबायंड फोटिः करे हे बहुत ही strong किया गिया है देख सकते हैं हमारा इस तरह का वीडियो इस चैनल में आते रहता है दोस्तो तो इसलिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए दोस्तों के साथ share कीजिए और कुछ भी suggestion देना हो तो comment box में जाके suggestion दे सकते हैं दोस्तो आप लोग के लिए बहुत ही मेहनत करके वीडियो बना के लेकर आता हूं दोस्तों इसलिए खास करके कि आप सभी से प्यार है इसलिए दोस्तों और कुछ भी suggestion खास देना हो तो comment box में जरूर दीजिए और ये देखे concreting किया करके हो गया दोस्तों ये mystery finishing करने में लगा हुआ है देखे दोस्तों पुरा full thank you for watching